हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल ASHISH PRATAP RBL में। टेस्ट सीरीज चालू हो चुकी है और ये साइंस का तीसरा टेस्ट है। इसके पहले दो टेस्ट हो चुके हैं, जिसमें उम्मीद करते हैं आप लोगों को मज़ा आया होगा। आपके रिस्पांस को देख के लगता है ऐसा। चलिए देखते हैं आज के क्वेश्चंस के बारे में। पहला क्वेश्चन है, टमाटर का लाल रंग किस कारण होता है? दूसरा क्वेश्चन है, हल्दी का पीला रंग किसके कारण होता है? हृदय की गति सुनने के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग किया जाता है? फिर नेक्स्ट है, क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है? इसमें मैंने आपको ऑप्शन भी दे दिए हैं, जड़त्व, वेग, प्रतिक्रिया या गति। फिर अगला है, निम्नांकित में से कौन सा आभासी बल है? ऑप्शन भी मैंने दे रखे हैं, अभिकेंद्रीय बल, अभिकेंद्रीय प्रतिक्रिया बल, अपकेंद्रीय बल, मजबूत परमाणु बल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नाव जल में नहीं डूबेगी जब उसके द्वारा विस्थापित जल किसके बराबर होगा? तो ऑप्शन मैंने इसमें दे रखे हैं, नाव के आयतन के बराबर, नाव के भार के बराबर, नाव के पृष्ठीय क्षेत्रफल के बराबर, नाव के घनत्व के बराबर। इनमें से आपको एक सेलेक्ट करना है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? फिर मानव शरीर की सबसे बड़ी पेशी कौन सी होती है, ये बताना है। नेक्स्ट है, फिजिक्स का क्वेश्चन है, जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है और उसे जमा दिया जाता है या फ्रीज़र में रख दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है, फट जाती है, उसका रीज़न आपको बताना है। नेक्स्ट है, सापेक्षता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? फिर अगला है, रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती हैं। ऑप्शन है आपके केवल द्रव्यों के, केवल प्रिज्मों के, केवल हीरों के या सभी पारदर्शी माध्यम के। तो ये क्वेश्चन आपको फिर से मैं बता रहा हूँ, रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती हैं, केवल द्रवों के, केवल प्रिज्मों के, केवल हीरों के या सभी पारदर्शी माध्यमों के। ये आपके ऑप्शंस हैं, इनमें से आपको एक सेलेक्ट करना है। अगला क्वेश्चन है, प्याज के छिलके उतारने पर प्याज में मौजूद किस अम्ल के कारण आंखों में आंसू आ जाते हैं? नेक्स्ट है, सिगरेट के लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त की जाती है? फिर अगला क्वेश्चन है, किस पदार्थ का उपयोग बर्तन को चमकीला बनाने में किया जाता है? अगला है, पर पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे परमाणु जिनमें प्रो, प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न रहती है, वह क्या कहलाते हैं? फिर नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं खुले वातावरण में रखने पर जलने लगती हैं? ऑप्शन है आपके सोडियम, पोटेशियम और लिथियम। तीन ऑप्शन हैं, इन तीनों में आपको बताना है कि कौन कौन सी धातुएं खुले वातावरण में रखने पर जलने लगती हैं।
हो सकता है एक हो, हो सकता है दो हो और हो सकता है इनमें से तीनों हो। ठीक है, मुझे श्योर नहीं है, आपको बताना है। तो अब आप पॉज करके अपने आंसर्स राइट राइट डाउन करिए कि कितने आपके सही हुए। मैं बताता हूँ आपको आंसर्स। पहला क्वेश्चन था टमाटर का लाल रंग, तो टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन के कारण होता है और हल्दी का पीला रंग कुरकुमिन के कारण होता है। हृदय की गति सुनने के लिए कौन से उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो स्टेथोस्कोप का प्रयोग किया जाता है। क्या कारण है कि व्यक्ति चट्टान पर प्रहार करते हुए चोटिल हो जाता है? तो इसका कारण है प्रतिक्रिया। ठीक है, निम्नांकित में से कौन सा आभासी बल है? तो अपकेंद्रीय बल जो होता है वो आभासी बल होता है। इसी अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर ही कल मैंने आपको दूसरे टेस्ट में क्वेश्चन बताया था। कपड़े धुलने की जो मशीन होती है, वॉशिंग मशीन, वो इस पे काम करती है। और जो दूध से आप निकालते होंगे मलाई वलाई, तो उसको जो घुमाने का प्रोसेस है वो भी अपकेंद्रीय बल के कारण ही होता है, दूध से क्रीम निकालने का प्रोसेस। एक नाव जल में नहीं डूबेगी जब उसके द्वारा विस्थापित जल किसके बराबर होगा? तो नाव के भार के बराबर ही अगर जल विस्थापित हो जाएगा तो नाव फिर जल में नहीं डूबेगी। सबसे बड़ी कोशिका न्यूरॉन होती है और सबसे बड़ी पेशी कौन सी होती है? ग्लूटियस मैक्सिमस। जब किसी बोतल में पानी भरा जाता है तो आपको पता होगा पानी जमने के बाद वो उसका प्रसार होता है, मतलब उसका आयतन जो है वो बढ़ जाता है, इसलिए वो बोतल में आ नहीं पाता और बोतल फट जाती है। सापेक्षता का सिद्धांत किसने प्रतिपादित प्रतिपादित किया था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने। रमन प्रभाव का प्रकाश के उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती हैं केवल। ये आपके ऑप्शंस थे, इनमें सही ऑप्शन जो होगा सभी पारदर्शी माध्यमों में जो आर पार जाती हैं रमन प्रभाव का संबंध उनसे है। प्याज के छिलके उतारने पर प्याज में मौजूद किस अम्ल के कारण आंखों में आंसू आते हैं? तो प्याज में होता है सल्फेनिक अम्ल, जिसके कारण आंसू आते हैं। नेक्स्ट है, सिगरेट के लाइटर में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो इसमें ब्यूटेन भरी जाती है। किस पदार्थ का उपयोग बर्तनों को चमकीला बनाने के लिए किया जाता है? तो जिंक ऑक्साइड का यूज़ किया जाता है। पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो ये प्रतिपादित किया था डाल्टन ने। ऐसे परमाणु जिनमें प्रोटॉनों की संख्या समान परंतु न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न रहती है वह क्या कहलाते हैं? तो वह समस्थानिक कहलाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी धातु में खुले वातावरण, कौन सी धातुएं खुले वातावरण में रखने पर जलने लगती हैं? तो इनमें दो ऑप्शन आपके सही हैं, सोडियम और पोटेशियम खुले वातावरण में रखने पर जलने लगती हैं, इसलिए इनको सुरक्षित रखने और जलाने से, जलने से बचाने के लिए मिट्टी के तेल में डुबो कर रखा जाता है। तो ये सोडियम वाला क्वेश्चन आपसे पूछा भी जाता है मैक्सिमम कि सोडियम को जलने से बचाने के लिए किस चीज़ में रखा जाता है। तो ये केरोसिन ऑयल या जिसको मिट्टी का तेल बोलते हैं, उसमें सोडियम को रखा जाता है। तो रखने का कारण अब आपको पता चल गया होगा कि रखने का मेन रीज़न यही है कि ये खुले वातावरण में रखने पर जलने लगते हैं। ये टेस्ट टू का क्वेश्चन था जिसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था। यहाँ पे क्षारीय धातुएँ कर लीजिएगा, वहाँ पे सारी लिख गया था, वो टाइपिंग मिस्टेक थी, मैंने भी ध्यान नहीं दिया था, बाद में मुझे याद आया जब किसी ने कमेंट किया था। तो यहाँ सारी की बजाय क्षारीय धातुएँ कर लीजिएगा। तो क्षारीय धातुएँ एल्कलाइन मेटल इतने मुलायम होती हैं कि उन्हें चाकू से भी काटा जा सकता है। लक्ष्मी त्रिपाठी जी ने एक कमेंट किया है, भैया आपकी क्लास सुपर्ब है, thanks. और साइंस में किसी ने अपना स्कोर खास कोई सेंड नहीं किया था, तो इसमें और किसी को कमेंट है नहीं। बाकी देखते हैं धीरे धीरे, आपको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सारे क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन और जितना भी सिलेबस है उससे रिलेटेड जितना भी हो सकता है वो सारे क्वेश्चन मैं कवर करूँगा, तो आपको थोड़ा सा धैर्य रख रखना है अभी, क्योंकि शुरुआत है तो हो सकता है कहीं पे किसी दिन आपको किसी टेस्ट में इजी क्वेश्चंस मिलेंगे और हो सकता है किसी दिन आपको टफ क्वेश्चंस मिलेंगे। तो इजी मिलने का रीज़न यही है कि शुरुआत इजी से ही करनी चाहिए और पहले इजी क्वेश्चंस हो जाएंगे, जब इजी क्वेश्चंस बचेंगे ही नहीं तो टफ लेवल आपको मिलेगा ही देखने को। तो आपको इसके लिए परेशान नहीं होना है, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए और सारे टेस्ट सारे क्वेश्चंस करते जाइए बस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टेस्ट के साथ। Thanks for watching.